हाई प्रेंस वेलकम नो मैं चैनल बहुत बहुत सभागत है आप सभी का तो फ्रेंस आज हम एक नई मैडिसीन का रिव्यू देख रहे हैं इस मैडिसीन के बारे में मैं आपको बताऊंगी इसके यूजस दोसे बेनिफिट्स आप इन टैबलेट्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं और इसे लेते वक्त आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है डॉक्तर अगर आपको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो आपके किसी इलाज के लिए लिए लिक कर दे रहे हैं यह आपको पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है आज हम बात कर रहे हैं ओलमी जेस्ट बिटा 25 mg टाबलेट की इसमें आपको वेरियंट अलग अलग मिल सकते हैं यह तोटली आपकी भीमारी के उपर डेपेंड करता है कि डॉक्तर साब को कौन सा वाला वेरियंट लिकर दे रहे हैं आज हम ओलमी जेस्ट की बात करेंगे तो इसमें आपको टू कंटेंड कॉमिनेशन मिल जाता है इस टाबलेट का इस्तिमाल डॉक्टर साबके हाईपर टैंशन हाई ब्लाट पेशर की इलाज की लिए अगर आपका ब्लड पेशर बहुत जादा बड़ा है तो ब्लड पेशर को कंट्रोल करने के साथ-साथ आपके ब्लड से इसको आरम देने का काम यह टाबलेट के लिए करती है अगर आपको इंजाइना की तकलीफ है जैसे कि हमेशा सीने में दर्द रहना आपको एरिथमा है आपको स्ट्रोक या हार्ट अटक आने का बहुत जादा खत्रा बना रहता है आपको माईग्रेन है बहुत तेज होने वाला जो सरदर्द है इसको भी कम करने क के लिए डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तमाल आपके लिए करते हैं यह पूरी तरह से एडल्फ में यूज होती है तो बच्चों से इसको दूर रखना है इस टैबलेट को लेने के लिए आपको प्रेस्क्रिप्शन बहुत जादा जरूरी होने वाली है बिना डॉक्टर को प्रेशर को कम करती है और आपको भविश्य में होने वाले जो भी हाट अटक या स्ट्रोक का खत्रा बना रहता है तो इससे भी आपको बहुत जादा हद तक आराम दिला देती है अगर आपको किड्नी की समस्या है तो किड्नी में होने वाली समस्या से भी आपको दूर रख इससे भी बहुत ज्यादा हद तक आराम दे देती है इसमें उलमिसाटन भी मिलता है जो एक एंजो टैंसिस रीपलेक्टर ब्लॉकर है। यह आपके पूरे शरीर में ब्लड को अच्छे से पंप करने में आपकी मदद करता है आपके हार्ट तक ऑक्सिजन लेवल को ठीक रखता है और साती में आपके ब्लड सेल्स को आराम देने का काम करता है और ब्लड सेल्स को थोड़ा चौड़ा बना कर आपके पूरे शरीर में ब्लड को पहुँचाने का भी काम कर देता है तो बहुत ज़्यादा यूसफूल टैबलेट है तो फ्रेंट इसको बंद करते वक्त भी आपको डॉक्टर की सला बहुत ज़्यादा जरूरी होने वाली है इसको जब भी आप बंद करें तो अचानक से लेना बंद नहीं करना है करने से आपके हाट बेड बढ़ सकती है आपको स्टोक के हाट अगाने का खतरा हमेशा बना रहता है कुछ अविदी के हिसाब से चलती है तो जितने भी टाइम के लिए रॉक्टर लिक कर दे रहे है उतने पूरे टाइम के लिए इसको खाने के साथ या बिना खाए दोनों भी खाते हैं इसको कम करना है डार्क चॉकलेट ऑलिव उइल मक्षन इस तरह की चीज़ें आपको कम करनी है जो भी आपका कॉलेस्ट्रॉल लेवल हाइक कर सकते हैं तो इसके कुछ साइड इफेक्ट भी है जो बिल्कुल कॉमन और नॉमिनल साइड इफेक्ट आ रहे हैं ज इसका इस्तिमाल नहीं करेंगे अलकोहल के साथ इसका इसका इस्तिमाल बिल्कुल नहीं करना है ऐसा करने से आपको रावजनेस हो सकती है और आपको बेहोशी भी अलकोहल के साथ इसका यूज बिल्कुल भी नहीं करना है बहुत से कंपनिया सेम कंटेन मना कर दे देगी अगर आप अगर कोई कंपनी का सेम कंटेयन लेने जाओ गे तो देखो प्राइसिंग में उतार चड़ाओ मिल सकता है तो सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की वीडियो को हमेशा देखने के लिए चानल पर आते रहिए का किसी भी मेरे सिंग का रिविव अगर आपको चाह तो thank you friends video को पूरा देखने के लिए thank you so much